हेलो फ्रेंड्स, आपके जो भी डाउट्स है वो कमेंट्स में लिखिए, आपके सारे डाउट्स सेवन आवर्स के अंदर सॉल्व कर दिए जाएंगे। अगर आप इस वीडियो की नोट्स चाहते हो तो telegram की link नीचे डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी।
तो उसके बाद है exercise number 1.4। First question है evaluate each of the following. First A, right, तो ए में यहाँ पर दिया गया है minus thirty upon ten, right, तो माइनस थर्टी लिखेंगे पहले, राइट, अपॉन फिर लिखेंगे टेन, राइट। तो यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल होगा और यहाँ पर हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसका आंसर मिलेगा माइनस थ्री, तो इस डिवीज़न का आंसर मिलेगा माइनस थ्री, राइट। उसके बाद B fifty upon minus five, okay, तो बी में देखेंगे यहाँ पर लिखेंगे फिफ्टी, राइट, अपॉन यहाँ पर क्या है माइनस फाइव, राइट, और नाउ फाइव टेंजा, राइट, तो फाइव टेंजा यहाँ पर हमारा आंसर होगा नेगेटिव तो है ही, तो नेगेटिव टेन यहाँ पर लिखेंगे, ये हमारा आंसर होगा नेगेटिव टेन। उसके बाद सी में minus thirty six upon minus nine, right, okay, तो सी इसकी वैल्यू लिखेंगे पहले minus of thirty six upon यहाँ पर लिखेंगे minus nine, right, negative negative क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, राइट, तो यहाँ पर नाइन फोर ज़ा, तो यहाँ पर पॉजिटिव फोर हमारा आंसर मिलेगा, राइट, ओके। उसके बाद डी दिया गया है, राइट, तो पहले यहाँ पर डी लिखेंगे, तो डी में जो हमारा क्वेश्चन है वो है minus forty nine upon forty nine, right, तो यहाँ पर forty nine upon forty nine answer हमारा वन हो जाएगा, बट ड्यू टू नेगेटिव यहाँ पर नेगेटिव भी लिखेंगे तो नेगेटिव वन मिलेगा, ओके। उसके बाद यहाँ पर क्या है thirteen upon minus two plus one, okay, तो बेसिकली यहाँ पर जो ई है उसको अगर लिखे तो पहले लिखूंगा थर्टीन, राइट, अपॉन नीचे क्या है minus two and then plus one, right, तो यहाँ पर जो माइनस टू प्लस वन है उसको पहले कैलकुलेट करेंगे, तो इज इक्वल टू यहाँ पर क्या आएगा thirteen minus two plus one मतलब कि माइनस वन मिलेगा, और फिर यहाँ पर उसका आंसर जो होगा माइनस थर्टीन मिलेगा, राइट, क्योंकि thirteen upon minus one minus thirteen होगा। उसके बाद है एफ, राइट, तो एफ में यहाँ पर हमें क्या दिया गया है ज़ीरो upon minus twelve. अब ज़ीरो अपॉन माइनस ट्वेल्व तो कोई भी वैल्यू ज़ीरो के डिनोमिनेटर में है तो यहाँ पर उसका आंसर ऑलवेज हमें ज़ीरो ही मिलेगा, right. Zero upon any value answer will be zero always, okay right. तो ये एफ तक के हमारे आंसर्स हैं, राइट। अब जी का आंसर फाइंड करेंगे तो यहाँ पर जी लिखेंगे, राइट। तो जी में पहले क्या दिया है वो है माइनस थर्टी वन, राइट। तो माइनस थर्टी वन ऊपर आएगा और फिर डिवीज़न में हमें दिया गया है minus thirty, then my plus minus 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 one लिखेंगे, राइट, क्योंकि यहाँ पर minus thirty one upon minus thirty plus minus one, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, इसीलिए मैंने यहाँ पर माइनस लिखा, राइट। ओके, अब इसका सिंप्लीफिकेशन हमें सिंपली करना है, तो माइनस थर्टी वन और नीचे माइनस थर्टी माइनस वन, तो माइनस थर्टी वन आएगा, राइट। तो माइनस माइनस बिकम प्लस और thirty one upon thirty one answer simple one मिलेगा, राइट। ओके, अब उसके आगे एच को हम लोग फाइंड करेंगे, राइट। तो एच में यहाँ पर क्या दिया गया है, ऊपर माइनस थर्टी सिक्स फिर अपॉन ट्वेल्व, राइट। तो यहाँ पर क्या है, अपॉन ट्वेल्व करना है और जो नीचे है वो अपॉन थ्री है, मतलब कि वो ब्रैकेट के बाहर है। तो हमें पहले minus thirty six upon twelve कर लेना चाहिए पहले, राइट। पहले ऊपर वाला जो यहाँ पर आंसर है वो ला देते हैं, न्यूमरेटर वाला, राइट। तो minus thirty six upon twelve उसका आंसर होता है माइनस थ्री, तो यहाँ पर ऊपर मिलेगा माइनस थ्री, नीचे तो थ्री है ही, तो अपॉन यहाँ पर लिखेंगे थ्री एज इट इज़। तो माइनस थ्री अपॉन थ्री मतलब कि माइनस थ्री अपॉन थ्री क्या मिलेगा, यहाँ पर वन मिलेगा, तो आंसर हमारा क्या होगा, माइनस वन, राइट। ओके, उसके बाद आई देखेंगे, तो आई के हिसाब से हमें जो क्वेश्चन दिया गया है वो पहले लिखूंगा, माइनस सिक्स, राइट, प्लस फाइव जो कि न्यूमरेटर में है और डिनोमिनेटर में यहाँ पर दिया गया है minus two, right, plus one, right, इस तरीके से दिया गया है। अब वो minus six plus five, minus six plus five करेंगे तो ऑब्वियसली यहाँ पर हमें आंसर क्या मिलेगा, माइनस वन मिलेगा, राइट। और नीचे माइनस टू प्लस वन उसका आंसर भी हमें सेम मिलेगा minus one, right. Okay, minus minus plus, तो यहाँ पर हमें क्या मिलेगा, one upon one, one upon one करने से हमारा आंसर क्या मिलेगा, ओनली वन।
तो आई का जो आंसर होगा वो हमें मिलेगा last to last one, right. तो इस तरीके से हम लोग सारे डिवीज़न फाइंड आउट करेंगे। ऑलवेज आपको ये याद रखना है कि ऑलवेज हम लोग ब्रैकेट के अंदर जो डिवीज़न होते हैं वो पहले कैलकुलेट करते हैं, उसके बाद ब्रैकेट के बाहर वाला जो भी ऑपरेशन होगा वो फाइंड आउट करते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है verify that A upon B plus C is not equal to A by B plus A by C for each of the following values of A, B and C, right. तो पहला है A is equal to twelve, B is equal to minus four, C is equal to two. तो हमें यहाँ पर वेरीफाई करना है कि ये जो इक्वेशन है वो दोनों सेम है कि नहीं, मतलब कि एल एच एस और आर एच एस को यहाँ पर प्रूव करना है हमें, राइट। तो हमारे पास वैल्यू दी गई है, राइट, ओके। अब पहले मैं यहाँ पर लिखूंगा एल एच एस ए के लिए, राइट। तो यहाँ पर पहले लिखेंगे ए और फिर लिखेंगे एल एच एस। तो L H S is equal to यहाँ पर हमें दिया गया है A upon bracket B plus C, right, bracket complete, okay. तो ये कंप्लीट एल एच एस है। अब उसमें हम लोग वैल्यूज़ रखेंगे जो कि ए की वैल्यू है, राइट। तो पहले ए की वैल्यू, तो यहाँ पर पहले ए की वैल्यू है ट्वेल्व, उसके बाद अपॉन यहाँ पर आएगा ब्रैकेट में बी, बी मतलब कि minus four, right, and then यहाँ पर सी मतलब कि प्लस टू। तो इस तरीके से ये एल एच एस होगा, राइट। एल एच एस में अब यहाँ पर ट्वेल्व अपॉन माइनस टू आएगा, राइट। तो इसका यहाँ पर आंसर मिलेगा हमें इज इक्वल टू ट्वेल्व और फिर डिवीज़न में माइनस टू लिखेंगे, राइट। तो इज इक्वल टू यहाँ पर हमें मिलेगा माइनस सिक्स, राइट। तो ये हमारा एल एच एस होगा। अब हम लोग R H S find out करेंगे। तो आर एच एस में हमें क्या दिया गया है पहले वो लिखेंगे। तो R H S is equal to यहाँ पर है bracket A upon B, right, bracket A upon B, then plus bracket A upon C, right. तो इस तरीके से ये ब्रैकेट्स दिए गए। अब यहाँ पर हम लोग वैल्यूज़ रखेंगे। तो आर एच एस में यहाँ पर पहली वैल्यूज़ है ब्रैकेट में, तो ब्रैकेट में यहाँ पर आएगा ट्वेल्व और बी की वैल्यू, तो बी की वैल्यू है यहाँ पर माइनस फोर, राइट। तो यहाँ पर लिखेंगे माइनस फोर and then plus A upon C भी है तो ट्वेल्व, और फिर डिवीज़न में हम लोग यहाँ पर लिखेंगे टू, डिवीज़न में क्या है टू है, राइट, ब्रैकेट कंप्लीट। ओके, अब यहाँ पर हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो is equal to twelve upon minus four पहले लिखेंगे तो twelve upon minus four, right, plus यहाँ पर राइट हैंड साइड मतलब कि पॉजिटिव के right hand side twelve upon two है, राइट। ओके, उसका सिंप्लीफिकेशन ट्वेल्व अपॉन माइनस फोर तो यहाँ पर आएगा minus three plus twelve upon two is six, तो माइनस थ्री प्लस सिक्स यहाँ पर प्लस थ्री मिलेगा आंसर, राइट। तो यहाँ पर दोनों ही मैच नहीं कर रहे हैं। अगर हम लोग एल एच एस लिखें तो हियर एल एच एस है हमारा माइनस सिक्स है, राइट, और आर एच एस की अगर बात करें तो वो थ्री है। दोनों ही एक दूसरे के इक्वल नहीं है, they are not is equal to, right. तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं कि L H S is not equal to R H S, right, therefore L H S is not equal to R H S is equal to, hence इसीलिए जो हमें इक्वेशन दी गई है जैसे कि A upon bracket B plus C bracket complete is not equal to कौन सी है राइट हैंड साइड, तो वो है A upon B, right, plus bracket A upon C, right, bracket complete. तो यहाँ पर ये चीज़ हमें ध्यान में रखनी है, राइट। ओके, अब दूसरा एग्जांपल देखते हैं। ओके, अब दूसरे एग्जांपल में a is equal to minus ten, b is equal to one and c is equal to one दिया गया है। तो उस हिसाब से हम लोग इसी इक्वेशन में वैल्यूज़ रखेंगे क्योंकि हमें तो ये ही चीज़ वेरीफाई करनी है, तो सेम चीज़ वेरीफाई करनी है, तो सिर्फ वैल्यूज़ अलग अलग है। तो यहाँ पर स्टार्ट होगा a की वैल्यू से, तो माइनस टेन आएगा पहले, राइट। फिर b की वैल्यू, b की वैल्यू है वन एंड c की वैल्यू भी यहाँ पर वन है, राइट। ओके, अब इसका सिंप्लीफिकेशन तो वो हो जाएगा minus ten, right, upon one plus one क्या होता है टू, तो negative as it is ten upon two is five, right. तो एल एच एस हमें मिलेगा नेगेटिव फाइव। ओके, उसके बाद आर एच एस को प्रूव करेंगे तो आर एच एस यहाँ पर रखते जाएंगे, पहले है ए, राइट, तो यहाँ पर लिखेंगे माइनस टेन, तो minus ten upon B, B मतलब कि यहाँ पर वन, राइट, देन यहाँ पर प्लस अगेन ए की वैल्यू क्या है माइनस टेन, अपॉन यहाँ पर सी की वैल्यू, सी की वैल्यू क्या है वन, राइट। तो इस तरीके से वैल्यूज हम लोग रख सकते हैं। अब माइनस टेन यहाँ पर आएगा one plus minus ten, right, bracket में लिखना पड़ेगा क्योंकि आगे पहले से ही साइन है, अपॉन वन फिर से। तो यहाँ पर हम लोग ये पर्टिकुलर साइन हटा देंगे और यहाँ पर लिखेंगे माइनस टेन और फिर यहाँ पर फिर से माइनस टेन, राइट, क्योंकि minus ten upon one minus ten होगा, minus ten upon one minus ten, तो माइनस टेन माइनस टेन यहाँ पर हमें मिलेगा माइनस ट्वेंटी, राइट। तो minus twenty R H S मिला। अब यहाँ पर हम लोग इजीली लिख सकते हैं कि minus five is not equal to minus ten twenty, right. Minus five और माइनस ट्वेंटी सेम नहीं है, इसीलिए L H S is not equal to R H S, इसीलिए hence A by B plus C is not equal to A by B plus A by C, right. तो ये चीज़ हमें यहाँ पर ध्यान में रखनी है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है फिल इन दी ब्लैंक्स। तो पहला है three sixty nine upon dash is equal to three sixty nine, right. तो यहाँ पर हम लोग एक रिलेशन पर्टिकुलरली फॉलो करेंगे और वो रिलेशन है वो है A upon, right, one is equal to one, right. A upon one करेंगे तो उसका आंसर वन ही मिलेगा। तो सिमिलरली यहाँ पर three sixty nine upon one करने से उसका आंसर थ्री सिक्सटी नाइन ही मिलेगा। ओके, अब बी देखेंगे minus seventy five upon dash is equal to minus one, right. तो माइनस सेवेंटी फाइव अपॉन यहाँ पर आएगा सेवेंटी फाइव, तो उससे आंसर मिलेगा माइनस वन। कैसे? तो यहाँ पर माइनस ए, राइट, अपॉन यहाँ पर क्या करेंगे ए, तो इज इक्वल टू यहाँ पर हमें आंसर मिलेगा माइनस वन, राइट। तो इस तरीके से यहाँ पर माइनस वन आंसर मिलता है, राइट। ओके, अब उसके बाद हम लोग सी देखेंगे तो सी में minus two zero six upon dash is equal to one, तो यहाँ पर जो हमारा इक्वेशन बनेगा वो होगा minus A upon minus A again, right, is equal to यहाँ पर क्या मिलेगा वन मिलेगा, राइट। तो ये उसका आंसर होगा। फिर डी की बात करेंगे तो minus eighty seven upon dash is equal to eighty seven, तो यहाँ पर उसका आंसर हम लोग लिखेंगे। पहले आंसर से पहले हम लोग इक्वेशन लिखेंगे। तो इक्वेशन के हिसाब से माइनस एटी सेवन, राइट, तो minus A, right, upon माइनस वन करने से हमें आंसर पॉजिटिव ए मिलेगा, तो इसीलिए यहाँ पर minus eighty seven upon minus one लिखेंगे, राइट। ओके, उसके बाद ई देखेंगे, dash upon one is equal to minus eighty seven, right. तो ई में पहले इक्वेशन लिखूंगा मैं, minus a upon one is equal to minus eighty, sorry यहाँ पर लिखेंगे माइनस ए, राइट। तो यहाँ पर आंसर हमें मिलेगा minus eighty seven, right. Okay, उसके बाद एफ देखेंगे, dash upon forty eight is equal to minus one, right. तो डैश अपॉन फोर्टी एट, तो यहाँ पर माइनस ए अपॉन, यहाँ पर क्या करेंगे, minus a upon a is equal to answer मिलेगा माइनस वन, राइट। तो इस तरीके से यहाँ पर ये आंसर मिलेगा। अब एफ में माइनस फोर्टी एट लिखेंगे तो minus forty eight upon forty eight answer minus one मिलेगा, right. Okay, twenty upon dash is equal to minus two, तो यहाँ पर क्या कैलकुलेट करेंगे, जैसे ट्वेंटी अपॉन टेन करने से हमारा आंसर क्या मिलता है, टू मिलता है। तो सिमिलरली यहाँ पर ट्वेंटी अपॉन माइनस टेन कर देंगे, राइट, जिससे आंसर हमें माइनस टू मिले, राइट। ओके, उसके बाद एच देखेंगे, एच में हमें क्या दिया है, dash upon four is equal to minus three, right. तो यहाँ पर ट्वेल्व अपॉन फोर करने से हमें आंसर पॉजिटिव थ्री मिलता है। तो यहाँ पर भी हम लोग यहाँ पर माइनस ट्वेल्व करना पड़ेगा क्योंकि आंसर माइनस में, तो minus twelve upon four is equal to minus three, right. तो इस तरीके से हम लोग question answer fill in the blanks find out कर सकते हैं, राइट। तो ये हमारा सभी फिल इन दी ब्लैंक्स का आंसर है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, write five pairs of integers a b such that a upon b is equal to minus 3. One such pair is 6 minus 2 because 6 upon minus 2 is equal to minus 3. तो एक पेयर तो यहाँ पर दे ही दिए, राइट, कि सिक्स अपॉन माइनस टू करने से हमारा आंसर माइनस थ्री मिलेगा। तो ऐसे बहुत सारे पेयर बन सकते हैं कि जिसका आंसर हमें सेम मिले, राइट। तो उससे पहले स्टार्ट करते हैं कि सिंस सबसे बेसिक जो पेयर है, राइट, वो है three upon one, right. Three upon one करने से यहाँ पर आंसर क्या मिलेगा, इज इक्वल टू थ्री ही मिलने वाला है, राइट। ओके, अब यहाँ पर जैसे कि थ्री है, राइट, तो थ्री अपॉन माइनस वन अगर करें, यहाँ पर माइनस वन लिखे, bracket complete, that is equal to, तो यहाँ पर क्या मिलेगा माइनस थ्री, राइट। ओके, अब यहाँ पर ये जो इक्वेशन है उसको कंपेयर करेंगे किसके साथ, तो comparing it with a upon b, right, is equal to minus three, इसके साथ कंपेयर करेंगे तो कंपेयर करने से क्या मिलेगा, we have a is equal to, we have a is equal to three and b is equal to क्या मिलेगा, वो होगा minus one, right. A is equal to three and b is equal to minus one. तो इसीलिए हम लोग लिख सकते हैं कि the required pair of integers is equal to, bracket में लिखेंगे और वो होगा थ्री कॉमा वन, राइट। तो ये रिक्वायर्ड पेयर ऑफ Integers हो गया, राइट। ओके, अब सिमिलरली दूसरी पेयर भी हम लोग यहाँ पर लिखेंगे, राइट। तो दूसरी पेयर के हिसाब से यहाँ पर यहाँ पर हमारा आंसर माइनस थ्री ही वापस होना चाहिए। तो since three upon one is equal to three, right. तो अब मैं थोड़ा सा यहाँ पर चेंज लाऊंगा, चेंज मतलब कि यहाँ पर माइनस थ्री लूँगा और डिवाइड बाय वन ओनली, तो भी आंसर हमारा माइनस थ्री ही होगा। तो उस टाइम पे अगेन ए अपॉन बी, मतलब कि comparing it with a upon b is equal to minus three, तो जहाँ पर ए की वैल्यू हमें मिलेगी माइनस थ्री एंड बी की वैल्यू क्या मिलेगी, वन मिलेगी, तो हमारा जो रिक्वायर्ड पेयर ऑफ इंटीजर है वो होगा minus three comma one, right. तो इस तरीके से भी हमारा आंसर तो सेम ही मिलेगा, minus three upon one is equal to minus three. तो रिक्वायर्ड पेयर ऑफ इंटीजर क्या होगा, माइनस थ्री वन। तो उसी का दूसरा एग्जाम्पल लेंगे। मान लीजिए कि जो दूसरा एग्जाम्पल है उसमें यहाँ पर आ, अगर मैं यहाँ पर नाइन लिख लूँ, राइट, तो नाइन अपॉन थ्री करने से भी हमारा आंसर थ्री ही मिलेगा, राइट। तो सिमिलरली हमें तो माइनस थ्री चाहिए, तो नाइन अपॉन माइनस थ्री करेंगे तो भी हमारा आंसर माइनस थ्री ही मिलेगा, राइट। तो यहाँ पर ए की वैल्यू क्या हुई, ए की वैल्यू हुई नाइन एंड बी की वैल्यू यहाँ पर मिली माइनस थ्री, राइट। तो required pair of integers nine comma minus three मिलेगा, राइट। तो यहाँ पर थोड़ा सा हमने डिफरेंटली मेथड यूज़ किया है, बट आंसर हमारा सेम मिला, आंसर यहाँ पर हमें माइनस थ्री ही मिला। ओके, उसके बाद अलग-अलग वैल्यूज़ लेंगे, जैसे कि यहाँ पर मैं ट्वेल्व लिखूँगा तो ट्वेल्व अपॉन फोर करने से भी हमारा आंसर थ्री मिलेगा, राइट। सिमिलरली यहाँ पर मैं माइनस ट्वेल्व लूँ अपॉन फोर करूँ, माइनस ट्वेल्व अपॉन फोर भी हमारा आंसर माइनस थ्री मिलेगा। तो comparing it with A upon B is equal to minus three, तो सिमिलरली यहाँ पर ए की वैल्यू क्या मिलेगी, माइनस ट्वेल्व एंड बी की वैल्यू यहाँ पर फोर मिलेगी, राइट। तो minus twelve right comma four, तो ये हमारा रिक्वायर्ड पेयर होगा इंटीजर का, minus twelve comma four, right. उसके बाद अ-, अगली वैल्यू है twelve again upon four, right. But यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि जो ट्वेल्व है और यहाँ पर माइनस फोर लेंगे, राइट। तो ट्वेल्व अपॉन माइनस फोर भी माइनस थ्री ही होगा, राइट। और ये हमारा फिफ्थ एग्जाम्पल है इस क्वेश्चन का, ओके। तो again A upon B is equal to minus three मिलेगा, A upon B is equal to minus three, तो ए की वैल्यू और बी की वैल्यू यहाँ पर लिखेंगे। ए की वैल्यू ट्वेल्व है और बी की वैल्यू यहाँ पर होगी माइनस फोर, राइट। तो इसीलिए required pair of integers twelve comma minus four आएगा, राइट। तो इस तरीके से हम लोग कोई भी आंसर, सेम आंसर हमने फाइंड किया, बट यहाँ पर डिफरेंट फाइव मेथड्स यूज़ की। तो डिफरेंट फाइव मेथड हमने यूज़ की और सेम आंसर फाइंड आउट किया। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, the temperature at twelve noon was ten degree Celsius above zero, right. If it decreases at the rate of two degree Celsius per hour until midnight, at what time would the temperature be eight degree Celsius below zero? What would be the temperature at midnight, right? तो पहले हम लोग डेटा लिखते जाएंगे कि जो टेम्परेचर है ट्वेल्व नून पे टेम्परेचर टेन डिग्री है, तो temperature right at twelve noon is equal to ten degree Celsius, okay. अब उसके बाद हम लोग दूसरे टेम्परेचर की बात करेंगे, तो यहाँ पर टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा है टू डिग्री से, मतलब कि पर आवर टू डिग्री से टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा है। तो rate of change in temperature is equal to minus two degree Celsius per hour, right. तो ये टू डिग्री सेल्सियस से जो टेम्परेचर है वो डिक्रीज होता चला जा रहा है। उसके बाद यहाँ पर लिखेंगे number of hours from twelve noon to midnight is equal to twelve, right. Obviously twelve hours होंगे।
तो change in temperature in 12 hours is equal to 12 into minus two, क्योंकि per hour minus two degree Celsius temperature decrease हो रहा है, तो यहाँ पर टोटल डिक्रीज होगा minus twenty four degree Celsius, right. तो temperature at midnight is equal to ten degree Celsius plus minus twenty four degree Celsius, तो यहाँ पर माइनस फोर्टीन डिग्री सेल्सियस होगा मिडनाइट पे मिलने वाले टेम्परेचर पे, right. Now temperature difference plus ten degree Celsius and minus eight degree Celsius, तो यहाँ पर ये जो डिफरेंस होगा that is equal to basically ten degree Celsius, right, minus eight degree Celsius. तो ten minus eight is equal to यहाँ पर क्या मिलेगा, टू डिग्री सेल्सियस, राइट। ये कंप्लीटली डिफरेंस होगा। बट यहाँ पर जो डिफरेंस है अगर वो फाइंड करें तो एट डिग्री सेल्सियस तो नेगेटिव है, तो एट डिग्री सेल्सियस यहाँ पर नेगेटिव में आएगा, और यहाँ पर उसका डिफरेंस हम लोग फाइंड करें तो ten minus minus eight degree Celsius, तो उससे यहाँ पर हमारा आंसर होगा basically plus eighteen degree Celsius, right, क्योंकि टेन माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ten plus eight eighteen degree Celsius, right. Okay, अब एटीन डिग्री सेल्सियस बाय टू करना है, right, half of the eighteen degree Celsius, तो एटीन अपॉन टू, तो दैट इज इक्वल टू यहाँ पर क्या मिलेगा, नाइन मिलेगा, राइट। तो temperature change of eighteen degree Celsius will take place in nine hours from twelve noon, right. तो the temperature change of 18 degree Celsius will take place in 9 hour from 12 noon. Time after 9 hours from 12 noon is equal to 9 PM, क्योंकि अगर 9 AM हुए तो 12 घंटे के बाद एग्जैक्टली 9 PM हो जाएगा, right. So thus temperature 8 degree Celsius below 0 degree Celsius मतलब minus eight degree Celsius would be at 9 PM, right. तो 9 PM को यहाँ पर जो टेम्परेचर है, राइट, वो 0 डिग्री सेल्सियस होगा, राइट। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, in a class test plus three marks are given for every correct answer and minus two marks are given for every incorrect answer and no marks for not attempting any question. Radhika scored twenty marks. If she got twelve correct answers, how many questions has she attempted incorrectly? Mohini scores minus five marks in this test, though she got seven correct answers. How many questions has she attempted incorrectly? Okay, तो यहाँ पर बेसिकली राधिका और मोहिनी के मार्क्स के बारे में डिस्कस करना है, राइट। तो पहले यहाँ पर हम लोग पहले डेटा लिखेंगे, राइट, जो जनरल डेटा है कि marks for every correct answer, right, marks for every correct answer. So every correct answer का मार्क्स कितना होगा, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे प्लस थ्री, थ्री मार्क्स मिलेंगे एक राइट आंसर के, right. Similarly marks for every incorrect क्या होगा आंसर, तो इनकरेक्ट आंसर के लिए क्या होने वाला है वो देखेंगे। तो यहाँ पर इनकरेक्ट आंसर के लिए नेगेटिव मार्किंग है और यहाँ पर वो माइनस टू हो जाएगा, राइट, इनकरेक्ट आंसर के लिए। ओके, अब राधिका का स्कोर क्या हुआ है, राइट, तो यहाँ पर लिखेंगे राधिका स्कोर, तो उसका स्कोर यहाँ पर है इज इक्वल टू ट्वेंटी, राइट, ये राधिका का स्कोर। ओके, अब marks scored for correct answer, right, ये लिखेंगे। राधिका ने ट्वेल्व करेक्ट आंसर दिए तो ट्वेल्व इंटू थ्री हो जाएगा, तो करेक्ट आंसर के लिए उसको जो मार्क्स मिले वो है thirty six, right, thirty six correct answer का मार्क है, बट उसके कुछ इनकरेक्ट आंसर्स भी है। तो राधिका के इनकरेक्ट जो आंसर्स है, राइट, वो यहाँ पर अगर फाइंड आउट करें तो टोटल, टोटल उसका स्कोर है उसमें से हम लोग जो करेक्ट आंसर के मार्क्स है वो सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। तो ट्वेंटी माइनस थर्टी सिक्स करने से यहाँ पर हमें आंसर मिलेगा माइनस सिक्सटीन। तो उसका इनकरेक्ट जो भी क्वेश्चंस है उसके हिसाब से उसका सिक्सटीन मार्क्स कट होने वाला है, कैंसिल होने वाला है, right. Number of incorrect answers में हम लोग करेंगे माइनस सिक्सटीन जो कि नेगेटिव स्कोरिंग है उसकी, minus sixteen upon minus two जो कि marks for every incorrect answer है। तो यहाँ पर हमें आंसर मिलेगा यहाँ पर इज इक्वल टू एट। तो जो राधिका है उसके आठ आंसर्स गलत है, इनकरेक्ट है, राइट। तो इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं कि जो राधिका है, Radhika attempted eight questions incorrectly, Radhika के आठ क्वेश्चन गलत हो गए, राइट। अब इसके बाद, इसके बाद बात करेंगे मोहिनी के बारे में। ओके, तो यहाँ पर जो जनरल डेटा है वो तो सेम ही रहने वाला है, जैसे कि marks for every correct answer three होगा और marks for every incorrect answer minus two होगा। अब जो मोहिनी है, राइट, तो मोहिनी का पहले हम लोग स्कोर लिखेंगे। मोहिनी का स्कोर यहाँ पर दिया गया है वो है यहाँ पर total minus five, right, negative में स्कोर गया है, right. Okay, marks scored for correct answer, तो marks obtain for seven correct answer, सिर्फ सात ही करेक्ट आंसर है तो यहाँ पर लिखेंगे सेवन और इंटू थ्री, क्योंकि ईच करेक्ट आंसर के मार्क्स है थ्री, तो यहाँ पर ट्वेंटी वन आएंगे, तो पॉजिटिव ट्वेंटी वन मतलब कि करेक्ट आंसर के कारण जो मार्किंग मिलेगी मोहिनी को वो ट्वेंटी वन होगी। उसके बाद marks given for incorrect answer, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, टोटल स्कोर है वो लिखेंगे, मतलब कि माइनस फाइव, राइट। तो माइनस फाइव और उसका जो करेक्ट आंसर है वो उसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस ट्वेंटी वन कर देंगे, राइट। तो यहाँ पर टोटल मिलेगा माइनस ट्वेंटी सिक्स, तो माइनस ट्वेंटी सिक्स होगा इनकरेक्ट आंसर का यहाँ पर आंसर, राइट। तो इनकरेक्ट आंसर के लिए उसका नेगेटिव में जा रहा है माइनस ट्वेंटी सिक्स। ओके, अब number of incorrect answers find करेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे minus twenty six, right, upon minus two लिखेंगे, तो minus twenty six upon minus two यहाँ पर क्या होगा, प्लस थर्टीन मिलेगा, राइट। तो जो मोहिनी है, राइट, यहाँ पर लिखेंगे Mohini attempted thirteen question incorrectly, उसने thirteen, total thirteen questions incorrectly attempt किए, राइट। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, an elevator descends into a mine shaft at the rate of six metre per minute. If the descent starts from ten metre above the ground level, how long will it take to reach three fifty metre. तो पहले तो इस सिचुएशन को ड्रॉ कर लेते हैं, राइट। तो इस तरीके से जो एलिवेटर है वो डिसेंड हो रही है माइन शाफ्ट में at the rate of six metre per minute, okay. अब अगर वो डिसेंड स्टार्ट हो रहा है from ten metre above the ground level, right, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है descending ten metre above the ground level, यहाँ से, राइट, ये प्रेजेंट पोजीशन है। तो how long will it take to reach three fifty, मतलब कि यहाँ पर पहुँचने के लिए क्या टाइम लगेगा, ये यहाँ पर हमें बेसिकली फाइंड करना है, राइट। तो टोटल डिस्टेंस, अगर टोटल डिस्टेंस की बात करें तो ये थ्री फिफ्टी है और यहाँ पर टेन ऐड हो जाएगा तो टोटल डिस्टेंस कितना होगा, थ्री सिक्सटी, राइट। तो ये है टोटल डिस्टेंस थ्री सिक्सटी मीटर। अब रेट ऑफ डिसेंट तो वो लिखेंगे, तो rate of descent is equal to, तो वो क्या है, six minute sorry six metre per minute आएगा, राइट। तो ये है रेट ऑफ डिसेंट। ओके, अब टाइम टेकन फाइंड करेंगे। तो time taken is equal to total distance upon rate of descent, ये फॉर्मूला है टाइम फाइंड आउट करने की, राइट। ओके, अब सेम फॉर्मूला में हम लोग वैल्यूज रखेंगे। तो यहाँ पर आएगा 360 metre upon rate of descent, तो वो है 6 मीटर, राइट, पर मिनट। तो ये है रेट ऑफ डिसेंट, राइट। तो इज इक्वल टू, अब 360 अपॉन 6 करेंगे तो ऑब्वियसली आंसर क्या मिलेगा, 60 मिलेगा। 60 मिनट यहाँ पर हमें पूरे मिल रहे हैं डिसेंडिंग के, राइट। तो रिक्वायर्ड टाइम लिखेंगे, required time is equal to 60 minute और वी कैन से वो होगा 1 आवर, राइट। रिक्वायर्ड टाइम या फिर 60 मिनट या फिर 1 आवर हम लोग बोल सकते हैं। तो एलिवेटर अगर ग्राउंड लेवल के 10 मीटर अबोव से स्टार्ट करेंगे, मतलब कि ये हमारी प्रेजेंट पोजीशन है, वहाँ से अगर स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर नीचे माइनस थ्री फिफ्टी पे पहुँचने के लिए उसको टाइम लगेगा पूरा 60 मिनट्स, राइट राइट। तो हम लोग इस तरीके से जो सेवन्थ क्वेश्चन है उसका आंसर हम लोग फाइंड कर सकते हैं। मान लीजिए कि यहाँ पर जो पूछा गया होता क्वेश्चन कि ग्राउंड लेवल से 20 मीटर अबो, तो हमें क्या करना पड़ता, 350 प्लस 20, तो यहाँ पर 370 आ जाता, राइट। तो 370 अपॉन 6 जो भी हमारा आंसर होगा वो मिनट में आता, राइट। तो इस तरीके से हम लोग सेम चीज़ अबो ग्राउंड लेवल के 20 मीटर से भी फाइंड का फाइंड आउट कर सकते हैं, जहाँ पर हमारा टोटल डिस्टेंस 370 होता, या फिर मान लीजिए कि ग्राउंड लेवल के 30 मीटर ऊपर से अगर एलिवेटर नीचे की तरफ जाता तो यहाँ पर टोटल डिस्टेंस कितना होता, तो 350 प्लस 30 380, तो यहाँ पर 360 की जगह पर 380 आता, यहाँ पर भी 380 आता, राइट। तो 380 अपॉन 6 करने से जो भी आंसर मिलता वो मिनट में मिलता, और उसको अगर हमें आवर्स में कन्वर्ट करना है तो बाई 60 कर देना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर किया। अगर हमें आवर्स में कन्वर्ट करना है तो यहाँ पर 60 के डिवीज़न में, यहाँ पर 60 के डिवीज़न में 60 कर देंगे तो हमारा आंसर 60 अपॉन 60 क्या मिलेगा, 1 आवर। तो वैसे ही अगर मान लीजिए कि यहाँ पर 80 मिला, 80 मिनट्स, तो 80 मिनट्स अपॉन 60 करेंगे तो जो भी हमारा आंसर मिलेगा 4/3, तो 4/3 आवर्स हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग इस क्वेश्चन को फाइंड आउट कर सकते हैं।